नमस्कार, मैं राजीव बंसल, आप देख रहे हैं HANSI KI AWAJ। कहते हैं कि राम बन गए तो बन गए, यानी कि भगवान राम जो हैं हमारे आदर्श रहे, मर्यादा पुरुषोत्तम राम कहलाए। चार सौ बानवे साल के संघर्ष, अनवरत संघर्ष के बाद हमें राम जन्मभूमि मिली और उसी कड़ी में एक अभियान चला हुआ है, राम जन्मभूमि मंदिर समर्पण निधि अभियान के तहत, निधि समर्पण अभियान के तहत हमारे कुछ ऐसे लोग जुड़े हुए हैं, ऐसे संस्था से लोग जुड़े हुए हैं जो राम मंदिर के लिए निधि इकट्ठी कर रहे हैं घर घर जाकर, ऐसे निधि कोष के लिए, और एक भव्य राम मंदिर बने। ऐसे ही आज सौभाग्यवश हमारे बीच एक ऐसी शख्सियत बैठी हैं जिसे मैं, देखिए इनका साफा ही बता रहा है, ये भगवा ये ना, इन्होंने पगड़ी डाली हुई है। भाई कृष्ण जी, जो आप स्वयं बताएँ कि भी आप बजरंग दल के
बजरंग दल से जिला संयोजक और जो निधि समर्पण अभियान चल रहा है श्री राम जन्मभूमि के लिए, उसको जिला सह प्रमुख के नाते मैं काम कर रहा हूँ अभी। और
निधि समर्पण अभियान जो है राम जन्मभूमि का, उनके जिला सह सह प्रमुख हैं।
सह प्रमुख।
तो आप अब तक कितनी निधि यहाँ से कोष में भेज चुके हैं और कितनी आपने ये समर्पण अभियान के लिए निधि कोष इकट्ठा किया और क्या लोगों को बोल के आप निधि लेते हैं?
अभी तक लगभग बारह लाख रुपए अब अयोध्या में जो हमारे पास अकाउंट आया हुआ है उसमें हम जमा करवा चुके हैं।
हम्म, हम्म,
और जिस तरीके से लंबे संघर्ष के बाद एक ये हमें जीत मिली है, जहाँ की प्रभु श्री राम जी का मंदिर बन रहा है, तो उसके बाद एक ट्रस्ट का गठन किया गया और ट्रस्ट के माध्यम से बोला गया था कि ये ट्रस्ट इसका निर्माण करवाएगा।
हम्म, हम्म,
तो ट्रस्ट के अंदर जो साधु संत हैं उन्होंने कहा कि ये मंदिर जन जन का मंदिर है, क्योंकि राम सबके हैं।
हम्म।
तो एक ऐसा अभियान हम चलाएँगे कि प्रत्येक हिंदू परिवार के घर तक हम दस्तक देंगे और प्रत्येक हिंदू के पास जा कर के हम कहेंगे कि आपके घर से, आपके निधि से कितना पैसा मंदिर में लगे। पैसे की वहाँ पे कमी नहीं है, लेकिन एक ईंट प्रत्येक परिवार से लगे, ऐसी योजना के साथ हम हर घर के पास जा रहे हैं और भरपूर सहयोग भी हमें मिल रहा है इस बारे में।
यानी कि सबकी भागीदारी हो, सबकी आस्था हो और सबकी उसमें एक डेडिकेशन हो कि भी ये भगवान श्री राम का मंदिर है, इसमें मेरा भी सहयोग रहा। इसी एक मकसद को लेके चले हैं आप।
हाँ, क्योंकि कई बार क्या होता है, जब दान देने की बात आती है तो बड़े-बड़े लोग तो दान दे देते हैं, लेकिन एक समाज में अंतिम, अंतिम छोर पे जो व्यक्ति खड़ा है, हाँ, तो वो सोचता है कि अगर मेरा, मैं छोटा सा दान दूँगा, कभी लोग मेरी तरफ व्यंग की दृष्टि से ना देखें।
हम्म। अं-, अंत्योदय जैसे बोलते हैं। हम्म।
तो इस बात को ख़त्म करके इसमें कम से कम हमने छोटा कूपन रखा है दस रुपये का कि एक रिक्शा वाला, मजदूर, किसान या जो भी गरीब से गरीब व्यक्ति भी, हमारे पास ऐसे अनुभव भी आ रहे हैं जो भिक्षाटन करके अपना जीवन यापन करते हैं, वो लोग बुला करके हमें पीछे से कि मेरी भी एक ईंट उसमें लगे तो हमारा भी निधि लेकर के जाइए।
अच्छा।
बिल्कुल हाथ जोड़ कर और विनम्र एक ऐसा एहसास इसमें हमें देखने को मिलता है कि ऐसा हमने आज तक ऐसा अभियान कभी नहीं देखा।
यानी कि ये एहसास भी होता है कि भी भगवान मर्यादा पुरुषोत्तम के मंदिर में हमारा सहयोग हो और एक निधि का भी यानी कि कोष में वृद्धन हो, यानी कि उसमें बढ़ावा हो, जिससे भव्य मंदिर का निर्माण हो।
हाँ तो हाँ उनका ऐसा है कि विश्व का सबसे भव्य ये मंदिर बनने जा रहा है और उसमें मेरी भी सहभागिता है।
अच्छा। हम्म।
कितना गर्व की अनुभूति होती है उन लोगों को जब हम उनसे समर्पण लेते हैं।
सरयू नदी के किनारे भगवान राम का मंदिर बनने जा रहा है, उसके लिए निधि समर्पण अभियान में आप सब जुड़े हैं। और किशन जी, आप हमारे चैनल पे आए, आपने ये सारी दिखाई है हमें, बुकलेट भी दिखाई है और आपकी ये देख रहे हैं आप, और आपने कॉपी भी दिखाई है। भगवान राम सबके हैं, सबके अंतःस्थ में बसते हैं और सबके हृदय में बसते हैं। हम भी चाहते हैं कि एक भव्य मंदिर बने और सबके सहयोग से बने, यही हमारी प्रार्थना है।
ये अभियान जन जन का अभियान बना, इसमें आप जैसे साथियों का बहुत योगदान रहा है, आपका जो चैनल HANSI KI AWAJ, लेकिन जब ये अभियान चला उसके बाद ये आपकी राम की आवाज़ बन करके लोगों तक पहुंची है और आपका भी बहुत बहुत इसमें धन्यवाद।
सर शुक्रिया, आपने हमारे चैनल की सराहना की। मेरे एडिटर अजय सैनी जी बड़े कर्मठ हैं और भगवान हनुमान के यानी कि भगत भी हैं, और आप सबका सहयोग से और हम सबके सहयोग से भव्य मंदिर बने, यही हमारी कामना है। देखते रहिए HANSI KI AWAJ, मैं मेरे एडिटर अजय सैनी के साथ।